Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम करेंगे BODMAS rule. इस BODMAS rule से रिलेटेड क्वेश्चंस स्कूल लेवल से ही स्टार्ट हो जाते हैं और अगर आप आगे जाके किसी competitive exam में बैठते हैं तो वहां पे भी आपको BODMAS rule के क्वेश्चंस जरूर मिलेंगे। पर बहुत सारे लोगों के ये BODMAS rule के क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं क्योंकि उन्हें ये ढंग से नहीं पता कि इस रूल को कैसे इंप्लीमेंट करना चाहिए। तो आज इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाऊंगी कि कैसे इस BODMAS rule को सही से इंप्लीमेंट करें। इसके लिए मैं आपके साथ सॉल्व करूंगी बहुत सारे questions and I am very sure कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको BODMAS rule के लिए कोई भी और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। So let's start. तो देखिए, BODMAS rule में B किस लिए होता है? B stands for brackets, O stands for of, D for division, M is for multiplication, A is for addition and S is for subtraction. तो अगर आपको फ्रेंड्स कोई भी expression गिवन है जिसे आपको सॉल्व करना है तो उसमें आप सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, फिर ऑफ, फिर आप करेंगे डिवीजन, डिवीजन के बाद मल्टीप्लिकेशन, उसके बाद करेंगे एडिशन और सबसे आखिरी में करेंगे आप सब्ट्रैक्शन। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ब्रैकेट्स के बारे में। ब्रैकेट्स अलग-अलग तरह के होते हैं। कौन-कौन से? सबसे पहले होता है ये लाइन ब्रैकेट, फिर होते हैं ये small brackets, then we have curly brackets और आखिरी में होते हैं ये लार्ज ब्रैकेट्स। तो अगर आपको किसी expression में ये ब्रैकेट्स गिवन हैं तो इन ऑर्डर में हमें उन्हें सॉल्व करना होता है। सबसे पहले हम सॉल्व करेंगे इन लाइन ब्रैकेट्स को, फिर हम सॉल्व करते हैं ये स्मॉल ब्रैकेट्स को, उसके बाद बारी आती है कर्ली ब्रैकेट्स की और आखिरी में हम सॉल्व करते हैं ये लार्ज ब्रैकेट्स को। उसके बाद question में होता है O, which stands for of या ऑर्डर्स। अगर ऑफ गिवन है तो वहां पे आपको उसे मल्टीप्लाई के साइन से रिप्लेस करना होता है और उसे सॉल्व करना होता है। कई जगह O also stands for orders. वहां पे ऑर्डर्स में क्या-क्या गिवन हो सकता है, या तो पावर्स या स्क्वायर रूट या क्यूब रूट, तो आपको उन्हें सॉल्व करना होता है।
अब फ्रेंड्स बी और ओ को सॉल्व करने के बाद हमारे पास रह जाता है ये डी मास। तो यहाँ पे हमने डी मास रूल यूज करते हैं, जिसके अंडर सबसे पहले क्या होता है, डिवीजन, फिर हम करते हैं मल्टीप्लीकेशन, उसके बाद हम एडिशन और आखिरी में हम करते हैं सब्ट्रैक्शन। तो ये बात याद रखिए कि सब्ट्रैक्शन जो है सबसे आखिरी में होगा। अगर आपको expression में ये मैथमेटिकल operations गिवन है तो सबसे पहले आप करेंगे डिवीजन, फिर उसके बाद होता है मल्टीप्लीकेशन, उसके बाद एडिशन और आखिरी में हम करते हैं सब्ट्रैक्शन। अब आइए BODMAS rule से रिलेटेड question सॉल्व करते हैं और इस रूल को और अच्छे से समझते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये question गिवन है। इस question में हमें मैथमेटिकल operations गिवन है, कौन-कौन से? ये है एडिशन का, फिर है डिवीजन का और ये है सब्ट्रैक्शन का। तो अब हमें ये नहीं समझ में आ रहा कि हम कौन सा मैथमेटिकल ऑपरेशन पहले यूज करें, किस चीज को पहले सॉल्व। तो ऐसे क्वेश्चंस में हमारे यूजफुल होता है BODMAS rule. हमें BODMAS rule से ही ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। तो BODMAS rule में देखिए, यहाँ ना तो हमें कोई ब्रैकेट गिवन है, राइट, question में कोई ब्रैकेट गिवन नहीं है, ना ही ऑफ या ऑर्डर गिवन है। तो हम किस पे आ गए हैं, हम आ गए अपने इस डी मास पर। यहाँ पे डी मास रूल फॉलो होगा, जिसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं, डिवीजन सॉल्व करते हैं। तो इस question में हम सबसे पहले करेंगे 8 divided by 2 which is equals to 4। तो क्या बन गया, 4 प्लस 4 माइनस 5। अब देखिए नेक्स्ट क्या होता है डी मास में, होता है मल्टीप्लीकेशन, पर यहाँ पे हमें कोई मल्टीप्लीकेशन साइन गिवन नहीं है। तो हम नेक्स्ट हम पहुंच जाएंगे एडिशन पर। अब हम करेंगे ऐड, क्या ऐड करेंगे, 4 plus 4 which is equals to 8। अब रह गया 8 माइनस 5, और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सब्ट्रैक्शन सबसे आखिरी में करनी होती है, तो ये हम कर देंगे 8 minus 5 which is equals to 3। तो ये हमने अपना BODMAS rule इंप्लीमेंट करके अपना करेक्ट आंसर चुटकियों में निकाल लिया है। इसका आंसर आया है 3। ठीक है, let's see the next question. अब देखिए इस question में ब्रैकेट्स भी गिवन है और हमें पता है कि BODMAS rule के अकॉर्डिंग सबसे पहले हम ब्रैकेट्स ही सॉल्व करते हैं। तो इधर हम सबसे पहले ब्रैकेट्स के अंदर जो है उसे सॉल्व करेंगे, वो है 4 plus 5 which is equals to 9। तो अब ब्रैकेट सॉल्व करने के बाद हमारे पास ये बच गया है जिसमें सिर्फ मैथमेटिकल operations हैं, तो हम यूज करेंगे DMAS rule. अब DMAS में सबसे पहले करते हैं हम डिवीजन, बट इधर डिवीजन नहीं है। नेक्स्ट होता है मल्टीप्लीकेशन, इधर मल्टीप्लीकेशन है तो उसे सॉल्व करेंगे, 2 into nine equals to eighteen. अब DMAS में नेक्स्ट होता है एडिशन, बट इस expression में कोई एडिशन नहीं है, तो आखिरी में हमारे पास बचता है सब्ट्रैक्शन। तो हम सब्ट्रैक्शन करेंगे, 18 minus 2 equals to 16।
ठीक है, तो ऐसे BODMAS rule यूज करके हमने ये question भी बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लिया है। एक और question करते हैं जिससे आपको और क्लैरिटी आए। देखिए इस question को, इसमें सारे मैथमेटिकल operations गिवन हैं। हाँ, इस यहाँ पे ब्रैकेट्स नहीं है और ना ही ऑफ है। तो हम कहाँ आ जाएंगे? हम सीधा पहुंच जाएंगे अपने DMAS rule पर, जिसमें डी से स्टार्ट होएगा डिवीजन। तो यहाँ पे question में क्या डिवाइड करना है हमें? हमें करना है 7 divided by 7 which is equals to 1। फिर नेक्स्ट होता है मल्टीप्लीकेशन। इस question में मल्टीप्लीकेशन है, हमें करना है 4 into 8 which is equals to 32। फिर DMAS में नेक्स्ट होता है एडिशन। इस question में भी एडिशन है, क्या ऐड करना है हमें? 15 plus 32 which is equals to 47। और आखिरी में होता है DMAS में सब्ट्रैक्शन, 47 minus 1 which is equals to 46। अब फ्रेंड्स हम करेंगे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड question. इधर देखिए, इस question में वेराइटी ऑफ ब्रैकेट्स गिवन है और दो मैथमेटिकल operations भी गिवन है, एडिशन और सब्ट्रैक्शन। तो सबसे पहले हम इधर क्या सॉल्व करेंगे? हम इधर सॉल्व करेंगे ब्रैकेट। अब ब्रैकेट्स में मैंने आपको बताया था सबसे पहले सॉल्व किया जाता है लाइन ब्रैकेट, फिर ये small brackets, then curly brackets और आखिरी में हम सॉल्व करते हैं large bracket. So let's see कैसे ये question सॉल्व होगा। तो देखिए इधर इस question में लाइन ब्रैकेट्स नहीं है गिवन। नेक्स्ट ब्रैकेट क्या होता है? ये स्मॉल ब्रैकेट। तो हाँ, इस question में ये स्मॉल ब्रैकेट गिवन है, तो उसके अंदर क्या लिखा हुआ है? 12 माइनस 2। तो इसे सॉल्व करेंगे हम, which is equals to 10। तो यहाँ हम 10 लिख देंगे और स्मॉल ब्रैकेट्स को हटा देंगे। तो अब नेक्स्ट हम सॉल्व करते हैं कर्ली ब्रैकेट। तो कर्ली ब्रैकेट्स में यहाँ पे गिवन है 15 minus 10 which is equals to 5। तो 5 लिख देंगे, कर्ली ब्रैकेट्स हटा देंगे। अब आखिरी में हमारे पास बचते हैं ये लार्ज ब्रैकेट, तो हम इन्हें सॉल्व कर लेंगे। 95 plus 5 which is equals to 100। अब स्टूडेंट्स हमारे पास सिर्फ यही रह गया है, तो हम इसे सब्ट्रैक्शन कर लेंगे। 140 minus 100 which is equals to 40। तो देखा आपने कि कैसे अगर एक expression में मल्टीपल ब्रैकेट्स गिवन है तो उसे हमें कैसे सॉल्व करना है। Now let's see the next question. तो ये expression है फ्रेंड्स हमारे पास। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ब्रैकेट्स भी गिवन है। देखिए यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट और कर्ली ब्रैकेट्स दोनों गिवन है और ऑफ भी गिवन है और बाकी मैथमेटिकल operations भी इधर हैं। तो हम BODMAS में सबसे पहले क्या सॉल्व करेंगे? ब्रैकेट्स। और ब्रैकेट्स में कौन सा ब्रैकेट? स्मॉल ब्रैकेट। तो हम करेंगे 17 minus 2 which is equals to 15।
ठीक है, 15 आ गया जब हमने इसको सॉल्व किया। अब स्मॉल ब्रैकेट सॉल्व हो गया है, उसके बाद हम सॉल्व करेंगे ये कर्ली ब्रैकेट जिसके विद इन है 45 डिवाइडेड बाय 15। तो 45 डिवाइडेड बाय 15 इक्वल्स टू 3, तो यहाँ मैंने ये 3 लिख दिया। ठीक है, BODMAS में बी के बाद क्या होता है? बी के बाद होता है ओ, यानी ऑफ, जो हमें इसमें गिवन है। तो ऑफ को हम रिप्लेस कर देंगे किससे? मल्टीप्लाई के साइन से। तो अब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, टू फाइव ज़ा टेन, फिर five into one equals to five and five into five equals to twenty five. तो ये expression अब आ गया है हमारा, जिसमें सिर्फ मैथमेटिकल operations बचे हैं। तो यहाँ पे अब हम यूज करेंगे DMAS। अब DMAS में डिवीजन और मल्टीप्लीकेशन इस expression में नहीं है, तो हम करेंगे एडिशन, राइट। नेक्स्ट अपना होता है DMAS में एडिशन, तो हम ऐड करेंगे 24 प्लस 13 इक्वल्स टू 37। अब इधर सिर्फ सब्ट्रैक्शन बची है, तो हम करेंगे 37 minus 25 which is equals to 12 and 12 minus 3 equals to 9। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमने इस expression को सॉल्व करा है जहां पे ब्रैकेट्स भी थे, ऑफ भी था और दो और मैथमेटिकल operations भी थे। Now let's see the next question. अब इस question में देखिए मल्टीपल ब्रैकेट्स गिवन हैं, तो BODMAS के अकॉर्डिंग हम सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे और उसमें भी हम कौन सा ब्रैकेट सॉल्व करेंगे? ये स्मॉल ब्रैकेट। अब स्मॉल ब्रैकेट्स को देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे इस स्मॉल ब्रैकेट्स के अंदर ये operations गिवन है अलग-अलग हमें, तो इसे सॉल्व करने के लिए हम क्या यूज करेंगे? हम DMAS rule use करेंगे। तो यानी ब्रैकेट के अंदर भी अगर डिफरेंट operations गिवन होते हैं तो हम DMAS यूज करेंगे। तो सबसे पहले DMAS के अकॉर्डिंग हम करेंगे डिवीजन। तो डिवीजन में क्या है? 4 divided by 2 which is equals to 2, तो मैंने यहाँ 2 लिख दिया। फिर DMAS में नेक्स्ट होता है मल्टीप्लीकेशन, तो हम करेंगे 2 into 3 which is equals to 6, right. अब ब्रैकेट में हमारे पास सिर्फ सब्ट्रैक्शन बची है, तो हम कर लेंगे 15 minus 6 which is equals to 9। तो अब हमने स्मॉल ब्रैकेट सॉल्व कर लिया है। Now next we are going to solve these curly bracket. 49 minus 9 which is equals to 40। अब कर्ली ब्रैकेट्स भी सॉल्व हो गए हैं, तो हम इन लार्ज ब्रैकेट्स को सॉल्व करेंगे next. 5 plus 40 which is equals to 45. So now we are left with 50 minus 45 which is equals to 5. तो ठीक है फ्रेंड्स, आपको ये बात समझ में आ गई है कि अगर ब्रैकेट्स के विदिन भी मैथमेटिकल operations गिवन है तो वहां पे भी हम DMAS rule use करके उसको सॉल्व करते हैं।
अब नेक्स्ट question देखते हैं फ्रेंड्स। अब इधर भी देखिए ये मल्टीपल ब्रैकेट्स गिवन है और सबसे पहले मेरे को जो दिख रहा है वो दिख रहा है ये लाइन ब्रैकेट, ठीक है, इसमें लाइन ब्रैकेट भी गिवन है। और BODMAS rule जब मैं आपको समझा रही हूँ तो मैंने बताया था कि सबसे पहले हम ब्रैकेट सॉल्व करेंगे और उसमें हम सबसे पहले लाइन ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। तो इधर हम ये जो लाइन ब्रैकेट है इसके नीचे ये है टू माइनस वन, तो हम इसको सॉल्व करेंगे। Two minus one equals to one. अब नेक्स्ट हम सॉल्व करेंगे स्मॉल ब्रैकेट। तो यहाँ पे दो स्मॉल ब्रैकेट्स हैं, तो सबसे पहले हम इस वाले को सॉल्व कर लेते हैं। Five minus two which is equals to three और फिर है one plus seven which is equals to eight. तो मैंने यहाँ पे ये दोनों लिख दिए हैं, हमें मिला थ्री इंटू एट। अब नेक्स्ट कौन सा ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, हम करते हैं कर्ली ब्रैकेट। कर्ली ब्रैकेट्स में है three into eight which is equals to twenty four और फिर हमारे पास है ये large brackets thirty four minus twenty four which is equals to ten. So now we are left with sixteen minus ten which is equals to six. तो इस वाले question में हमें चारों टाइप के ब्रैकेट्स गिवन थे। सबसे पहले हमने लाइन ब्रैकेट सॉल्व किया, फिर स्मॉल ब्रैकेट्स, फिर कर्ली ब्रैकेट्स और आखिरी में large bracket. Now look at this question friends, इधर देखिए again we are given with brackets. तो सबसे पहले तो हम BODMAS rule के अकॉर्डिंग ब्रैकेट ही सॉल्व करेंगे। अब ब्रैकेट के विदिन क्या है, ब्रैकेट के विदिन हमें ऑर्डर गिवन है, तो हम ऑर्डर सॉल्व करेंगे। ये कौन सा है, ये है three cube which is equals to twenty seven. तो हमें मिला ट्वेंटी सेवन माइनस सेवन, तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं which is equals to twenty. अब ये expression बन गया है फ्रेंड्स इधर। अब देखिए अब नेक्स्ट क्या होता है BODMAS rule में, नेक्स्ट हमें सॉल्व करना होता है ओ यानी ऑर्डर है इसमें two raise to the power four which is equals to sixteen. तो ये बन गया अब three plus sixteen into twenty. तो अब सिर्फ दो operations रह गए हैं, तो आइए अपने DMAS rule को यूज कर लेते हैं। डीमास में इधर डिवीजन होता है सबसे पहले, पर question में डिवीजन नहीं है, तो हम नेक्स्ट करेंगे जो है मल्टीप्लीकेशन। मल्टीप्लीकेशन है इधर, तो हम कर लेंगे sixteen into twenty which is equals to three hundred twenty. अब नेक्स्ट है यही addition, three plus three hundred twenty equals to three hundred twenty three. तो ये हमें अपना आंसर मिल गया है। तो BODMAS rule को यूज करके हमने ये question सॉल्व कर लिया है, जहां पे हमने ब्रैकेट्स सॉल्व करे, फिर हमने ऑर्डर सॉल्व करा और फिर DMAS rule use करके बाकी मैथमेटिकल operations को सॉल्व।